नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ एसपी शर्मा। आप देख रहे हैं green garden channel. Green garden channel में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा रोज़ फ्लावर प्लांट में आप लोग bud grafting कैसे करेंगे। आप आपकी रोज़ फ्लावर प्लांट की bud grafting कर सकते हो। इनकेस अगर आपने कटिंग से कोई रोज़ फ्लावर प्लांट ग्रो किया है, मिनी फ्लोरा की कटिंग ग्रो किए हैं या जंगली फ्लावर प्लांट की कटिंग्स ग्रो किए हैं, तो उस कटिंग्स में आप लोग bud grafting कर सकते हो। ग्राफ्टिंग करने के लिए आपके पास रोज़ फ्लावर प्लांट की कुछ कटिंग्स होना चाहिए। हो सकते हैं आपकी फ्लावर प्लांट जंगली हो, जैसे कि ये कटिंग्स आप जंगली फ्लावर प्लांट से भी लगा सकते हैं। रोज़ फ्लावर की जंगली फ्लावर प्लांट की कटिंग आप लगाएंगे तब भी कटिंग्स ग्रो कर सकते हो। इनकेस अगर आपके पास मिनी फ्लोरा है तब भी आप कटिंग्स ग्रो कर सकते हो, और नहीं तो आपके पास होना चाहिए क्लाइंबिंग रोज। मिनी फ्लोरा की आते हैं क्लाइंबिंग रोज, ये मैंने कटिंग्स ग्रो किया था। इनकेस अगर आप लोगों ने मेरा वीडियो नहीं देखा होंगे तो ऊपर आई बटन में एक लिंक मैंने प्रोवाइड करा दिया है, उस लिंक को देखिए, उस वीडियो को देखिए और आप लोग कटिंग्स बहुत ही आसानी से आपके घर पर ग्रो करें। कटिंग्स ग्रो होने के बाद ये देखिए, हो तो इससे आप एक फ्लावर प्लांट बना लीजिए और नहीं तो इसमें कुछ फ्लावर प्लांट की ग्राफ्टिंग करें। देखिए इसमें बहुत ज़्यादा कांटे हैं, ये कांटे को सबसे पहले आपको अलग कर लेना है और कटिंग सक्सेस होने के बाद ही करेंगे। इसमें ह्यूज क्वांटिटी में रूट्स आ चुके हैं, आप लोग देख पा रहे हैं, देखिए काफ़ी ज़्यादा रूट्स है इसमें। इसकी अभी आप अगर रिपोर्टिंग कर देंगे तो ये फ्लावर प्लांट की ग्रोथ बहुत अच्छा हो जाएंगे। हमको ग्राफ्टिंग करना है, इसलिए मैंने इसको ग्रो किया था। सबसे पहले आपको ये जो कांटे हैं, कांटे को अलग कर देना है ऐसे करके। ग्राफ्टिंग करने के लिए आपके पास एक नाइफ़ होना चाहिए ऐसा, और नहीं तो एक कटर होना चाहिए। मेरे पास एक कटर है, मैंने एक कटर लिए है शार्प कट करने के लिए। और जैसे हमने प्लांट लिए हैं, हो सकते हैं आपके प्लांट पॉट में हो, ऐसे प्लांट लेने के बाद आपको एक टी काट करना है। टी काट आपको ध्यान रखना है। टी काट हम कैसे करेंगे, ऐसे करके, ये देखिए बहुत अच्छा से देखेंगे, ऐसे करके एक काट लगा देंगे ये ब्रांच की कवर के ऊपर। इसके बाद लंबे करके नीचे की ओर हम लेकर आएंगे। ये हमने टी काट लगा दिए हैं। ये टी काट लग चुके हैं। इसके बाद इसका जो कवर है हमको धीरे धीरे करके लूज़ कर देना है, बहुत ही धीरे धीरे करके। ये देखिए ऐसे करके लूज़ करना है और ये बहुत ही आसानी से लूज़ हो जाते हैं क्योंकि हम लोगों ने अभी टी कट किए हैं।
ये कटर के पिछले हिस्से से भी आप लूज कर सकते हैं। ये देखिए हमने कवर को लूज कर लिए हैं, ये बहुत अच्छा से लूज हो चुके हैं। इसके बाद इसको एक साइड में रख लेना है। इसके बाद हमको एक ब्रांच लेकर आना है। हमने एक छोटी सी ब्रांच लेकर आए हैं, ये देखिए, और इसमें नोट्स है। ये देखिए, ये जो नोट्स है, इस नोट से हमको करना है ग्राफ्टिंग। तो इसको हमको लेना है। हो सकते हैं ये जहाँ पर कटा हुआ है ये थोड़ा सा और लंबा हो तो ज़्यादा अच्छा है। इनकेस अगर आपके पास ऐसा मिलता है तो ज़्यादा अच्छा है। इसके बाद इसको हमें यहाँ से कट करके लेके जाना है धीरे से। ध्यान रखिएगा आपकी उंगली ना काटे, आराम से ऐसे करके हमको लेके जाना है, कट करना है आराम से। ये हमने कट कर लिए हैं। अब इसका जो पीछे के हिस्से है, देखिए पीछे जो वाइट कलर का है ये हमको नहीं चाहिए है, क्योंकि ये स्टेम का है और ये स्टेम हमें नहीं चाहिए पड़ते हैं। ये देखिए, ये स्टेम हम ऐसे करके निकाल देंगे तो कोई भी स्टेम ना रहे यहाँ पर। ये हमने काट दिए, देखिए इसके साथ कुछ नहीं है। ये आप लोग देख पा रहे हैं बिल्कुल काट दिए हैं। नीचे के हिस्से को थोड़े से छोटे करके आप इसको काट लीजिए, बराबर कर लेंगे ऐसे करके काट करके। ये देखिए मैंने कट कर लिए हैं। अब इसको ये नोट को नहीं पकड़ना है, ऐसे करके हम पकड़ेंगे। ये कवर को थोड़ा सा ऐसे खींच लेंगे और एक साइड में ऐसे डाल देंगे और इसके बाद दूसरे जो कवर है दूसरे कवर को भी थोड़ी सी उठा लेंगे। उठाने के बाद ऐसे करके आराम से हमको अंदर की ओर प्रेस कर देना है। ये कुछ अंदर की ओर आ चुके हैं। ये कवर थोड़ा सा हम उठा लेंगे ताकि दोनों कवर के बीचों बीच आ जाए हमारे नोट्स। ये देखिए बिल्कुल बीचों बीच आ चुके हैं। और इसके बाद हमको जहाँ से कट किए हैं वो बिल्कुल बराबर हिस्सा में आ जाना चाहिए। बिल्कुल बराबर हिस्सा में आ गया है। ये देखिए ये बिल्कुल बैठ चुके हैं, बहुत अच्छा से देख पा रहा है। ऐसे ही करके आपको बैठल देना है। इसके बाद आपके पास होना चाहिए ग्राफ्टिंग टेप। ये देखिए मेरे पास ग्राफ्टिंग टेप है, ये अमेजन फ्लिपकार्ट से मिल जाते हैं। आप लोगों को अगर चाहिए है तो आप लोग अमेजन या फ्लिपकार्ट से परचेस कर सकते हैं। ये कुछ ज़्यादा चौड़े हैं तो मुझे इतने ज़्यादा चौड़े नहीं चाहिए है, थोड़ी सी हम फोल्ड कर लेंगे इसको। ये देखिए और स्ट्रेचेबल है। इसके बाद हमको इसको बांधना है। बांधने के लिए आप हमेशा ध्यान रखिएगा, अच्छा से बांधेंगे। एक हाथ ऐसे रखेंगे, दूसरा ऐसे घुमा के थोड़ी खींचेंगे इसको। ये देखिए स्ट्रेचेबल है तो टाइट हो जाएगा, ये अपना आप टाइट हो जाएंगे। ऐसे करके बांधें। ये देखिए बहुत अच्छा से टाइट हो गया। इसके बाद ऊपर नोट्स को सिर्फ छोड़ देंगे हम। ये देखिए नोट्स को छोड़ दिए, आप देख पा रहे हैं बहुत अच्छा से टाइट कर दिए हैं। ये बहुत अच्छा से बांध दिया हमने। ऐसे ही आपको बांधना है। आखिरी में थोड़ा सा इसको खींच लेंगे। खींचने के बाद एक बार ऐसे करके ये उंगली की यहाँ पर थोड़ा सा आप गैप रख लेंगे, क्योंकि इसको आपको गांठन मारने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। इसको यहाँ से हम डाल देंगे। और डालने के बाद एक बार खींच के इसको टाइट कर देंगे। आपको अलग से गठन की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेंगे। ये देखिए ये बन चुके हैं। इसके बाद हमको जो करना है, ये जो ब्रांचेस है ये ब्रांच एक भी नहीं रहना चाहिए। इसमें अगर ब्रांचेस रहेंगे तब हमारा ये नोट्स एक्टिव नहीं होगा। इसके बाद हमको इसको कवर कर लेना है। एक पॉलीथीन लेंगे, पॉलीथीन से हम पूरा कवर करके रखेंगे। देखिए दोस्तों मैंने तीन ग्राफ्टिंग किए हैं इसमें।
एक ये है। ऐसे करके आपको ग्राफ्टिंग करना है और पूरा सक्सेस होंगे। उसके साथ पूरा अपडेट के साथ आप लोगों को मैं शेयर करूँगा इसका जो रिजल्ट होंगे, पूरे रिजल्ट। इसके बाद हमको इसको कवर कर देना है। ये मेरे पास जिलेटिन है, ये जिलेटिन से मैं कवर कर दूँगा ताकि इसके अंदर जहाँ पर अभी ग्राफ्टिंग किया है उस जगह पर पानी ना घुस पाए और यहाँ पर मैं बांध दूँगा। ये देखिए मैंने कवर कर दिए हैं और ट्रांसपेरेंट कोई जिलेटिन से आपको कवर करना है ताकि इसका जो रिज़ल्ट है आपको देखने को आए। चलिए इसके बाद मिलते हैं इसका पूरा रिज़ल्ट के साथ। ठीक दस दिन बाद ऊपर लगा हुआ जो कवर है ये कवर को अलग करेंगे और अलग करके देखते हैं इसमें रिज़ल्ट कैसा आया है। ठीक दस दिन बाद कवर मैंने अलग कर दिए हैं और ठीक दस दिन बाद ये देखिए इसमें रिज़ल्ट आ चुके हैं, सेकंड में भी रिज़ल्ट आ चुके हैं। कितने छोटे छोटे थे ये बर्ड्स, देखिए अभी बड़े बड़े हो गए। इसका भी ये आप लोग देख पा रहे हैं। तीसरे हो गए, चौथे में भी अच्छे रिज़ल्ट है। ये देखिए ये चौथे में भी रिज़ल्ट अच्छा है, यानी कि सभी बर्ड्स इसका नोट्स इसका बड़े होते जा रहा है। एक बात अभी ध्यान देने का है, इसमें जो भी ब्रांचेस हो रहा है, न्यू ब्रांचेस आ रहा है दस दिन में, देखिए ब्रांचेस भी आ चुके हैं। ये ब्रांचेस हमको नहीं रखना है, जितने भी ब्रांचेस आएंगे सभी ब्रांच को हमको तोड़ देना है। ये पॉट की साइज़ बहुत ही छोटे हैं, अभी हमको रिपोर्टिंग करना है। इन केस अभी हम रिपोर्टिंग नहीं करेंगे तो इसका ग्रोथ और अच्छा नहीं होगा, क्योंकि इतनी सी सॉयल में अभी हमने कभी भी फर्टिलाइज़र भी नहीं दिया था, तो बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशन नहीं होंगे। न्यूट्रिशन अगर ज़्यादा नहीं होगा तो ये फ्लावर प्लांट की जो ग्राफ्ट की एरिया है ये ज़्यादा डेवलपमेंट नहीं हो पाएगा। इसलिए अभी हमको रिपोर्टिंग करना है, वो मैं रिपोर्टिंग कर लूँगा। आप लोगों ने देख लिया कैसे आप लोग bud grafting कर सकते हैं रोज़ फ्लावर प्लांट के ऊपर। ऐसे ही करके आप लोग bud grafting करें, आप लोगों को 100% सक्सेस रिजल्ट मिलेंगे। अभी हमने कवर तो अलग कर दिए थे, लेकिन अभी भी हमको कुछ समय तक कवर करके रखना है, क्योंकि कभी भी हम वाटरिंग करेंगे तो इसके ऊपर वाटरिंग ना करें, इसके ऊपर वाटर ना आए या रेनफॉल होगा तो इसमें से पानी ना जाए, और नहीं तो ग्राफ्टिंग एरिया ख़राब हो जाएगा। एक महीना तक हमको कवर करके रखना है, उसके बाद हम कवर को हटा सकते हैं। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया है, और अगर पसंद आते तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब जरूर कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो लेकर आऊँ आप तक तुरंत पहुँच सके। दोस्तों आज यही तक है, इसके बाद फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ, नया जानकारी लेकर आएंगे। Thanks for watching.